दोस्तों, अगर आप अपने शत्रु से परेशान हैं और आपका शत्रु आपको बिना वजह परेशान करता है या आपसे कोई बदले की भावना रखता है और आप अपने शत्रु को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते हैं, यानी उसे हमेशा हमेशा के लिए हटाना चाहते हैं, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही खतरनाक शत्रु मारण प्रयोग लेकर के आया हूं, जिसका प्रयोग करके आप अपने शत्रु को हमेशा हमेशा के लिए हटा सकते हैं। दोस्तों, लेकिन आप इस प्रयोग को किसी जायज़ मकसद के लिए ही प्रयोग करें। आप थोड़ी बहुत टेंशन होने पर किसी भी शत्रु पर इसका प्रयोग ना करें। अगर थोड़ी बहुत टेंशन होने पर इसका प्रयोग करेंगे तो इसका उल्टा प्रभाव आपके ऊपर भी हो सकता है। आपकी ज़्यादा ही तंगड़ी दुश्मनी हो तब इस मंत्र का प्रयोग करें। दोस्तों, ये बहुत ही खतरनाक प्रयोग है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें, जिससे कि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मनुष्य के जीवन में जन्म से लेकर मृत्यु तक न जाने कितने दोस्त बनते हैं और न जाने कितने दुश्मन बनते हैं। कभी-कभी हर इंसान के नाजायज़ शत्रु बन जाते हैं, जो कि बिना वजह एक दूसरे को परेशान करते रहते हैं। कोई किसी के खान पान, रहन सहन से जलन रखता है कि ये अच्छा खासा खा पी क्यों रहा है, क्यों आगे तरक्की कर रहा है, इसी बात का उन्हें जलन हो जाता है और वो अपने मन में दुश्मनी की भावना रखने लगता है। कभी-कभी जायज़ शत्रु भी बन जाते हैं, जो किसी छोटी-छोटी बातों को लेकर के एक बड़ी से बड़ी दुश्मनी को बना बैठते हैं। वो एक दूसरे के जानलेवा भी हो जाते हैं, एक दूसरे को मारने में भी नहीं चूकते। दोस्तों, अगर आपके जीवन में कोई भी शत्रु ऐसा हो गया है जो कि आपको जान से मारना चाहता है, आपको बिना वजह परेशान करता है, आपको चैन से नहीं रहने देता है, तो दोस्तों आप ऐसे शत्रु पर एक तांत्रिक क्रिया करके उस शत्रु को हमेशा हमेशा के लिए हटा सकते हैं। बहुत सारे दोस्त हमें जो है कमेंट करके बोलते हैं, सर कोई ऐसा प्रयोग बताएं जो कि 24 घंटे में शत्रु की खात्मा हो जाए। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि किसी को मारना और किसी को नुकसान पहुंचाना इतना आसान काम नहीं होता है, बहुत ही मुश्किल का काम होता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि 24 घंटे में वो मर जाए तो सीधा सीधा सा हिसाब है कि आप एक बंदूक लें और तुरंत मार दें, बवाल कटेगा उसका। अगर इन चीज़ों का आपको सहारा लेना है तो आपको थोड़ा पेशेंस रखना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगता है। इसमें ऐसा कोई प्रयोग नहीं होता है जो कि 24 घंटे में शत्रु को मार दे। लेकिन दोस्तों, हर व्यक्ति, हर यूट्यूबर अपने वीडियो में दावा करता है कि 24 घंटे में ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, 24 घंटे में केवल प्रयोग असर दिखाता है, यानी प्रयोग का असर शुरू होता है, तब जाकर के एक माह के अंदर उस शत्रु का खात्मा करता है। ये 100% गारंटी है कि प्रयोग अपना 24 घंटे में असर दिखा देगा और उसके बाद में शत्रु का विनाश होना प्रारंभ हो जाता है। अगर आप अपने शत्रु का विनाश करना चाहते हैं, उसे जान से ख़त्म करना चाहते हैं, घर बैठे, वो भी आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, तो मेरे आज के इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखना और आज की इस वीडियो को देख करके आप अन्य वीडियो को देखना भूल जाएंगे। दोस्तों, ये मैं 100% का दावा करता हूँ। तो आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करते हुए मैं आपको वो उपाय बताता हूँ जिसके ज़रिए से आप अपने शत्रु का खात्मा कर सकते हैं, उसे हमेशा हमेशा के लिए हटा सकते हैं। तो इस प्रयोग को आप अच्छी तरह से समझ लें। दोस्तों, इस प्रयोग को करने के लिए आपको थोड़ा सा रिस्क उठाना पड़ेगा। आपको अपने दुश्मन के दरवाजे से थोड़ी सी मिट्टी लेके आनी पड़ेगी। अगर आप अपने दुश्मन के दरवाजे पर नहीं जा सकते हैं तो आप किसी तालाब से या किसी नदी नहर से थोड़ी सी मिट्टी ले आएं और उस मिट्टी से आप एक मनुष्य के आकार का पुतला बना लें। ये प्रयोग आप शनिवार के दिन स्टार्ट कर सकते हैं। मिट्टी आप चाहे कभी भी ला सकते हैं, लेकिन शनिवार को ये प्रयोग स्टार्ट करना है। मनुष्य के आकार का एक पुतला बना लें, लेकिन उसका नाम शत्रु का नाम ही दें। शत्रु के जो आकार का आपने पुतला बनाया है, उस पुतले के पेट पर आपको काली मार्कर से उसका नाम लिखना है जिस व्यक्ति को आप हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते हैं, यानी जिस दुश्मन को आप मारना चाहते हैं, उसके पेट पर काली मार्कर से उसका नाम लिख देना है। नाम लिखने के बाद में आपको बिल्कुल एकांत जगह का चयन करना है। आप अगर इस प्रयोग को घर पर करना चाहते हैं तो आप किसी एकांत कमरे का चयन करें जहां पर आपको आपके घर वाले, परिवार वाले कोई टोका टाकी ना करें। इस पुतले को आप ज़मीन में रख करके उसके पास में दो अगरबत्ती जला लें। आप वो भैरव बाबा के नाम से जला लें। फिर उस पुतले के पेट पर आपको एक कपूर की टिक्की रखनी है, एक कपूर की टिक्की रखनी है। कपूर की टिक्की रख करके उसके ऊपर आपको एक लौंग रखनी है, सिर्फ एक लौंग, और रख करके उसके पेट पर आपको ये लौंग और कपूर जो है जला देना है। और जलाते वक्त आपको रुद्राक्ष की माला से एक मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम श्री काल भैरवाय नमः। इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। दोस्तों, इस क्रिया को आप किसी भी शनिवार से स्टार्ट करके लगातार 21 दिन तक इसे करना है।
और ये मैं सौ परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ। दोस्तों, इस प्रयोग के माध्यम से ये इतना खतरनाक भैरव बाबा का प्रयोग है, जिस प्रयोग को अघोरी लोग जो होते हैं, अघोरी साधना करने वाले जो लोग होते हैं, इस प्रयोग को वो करते हैं और वो प्रयोग मैं आपकी सेवा में हाजिर कर रहा हूँ। दोस्तों, लगातार आपको यही क्रिया करनी है। पुतले के पेट पर एक कपूर की टिक्की रख करके एक लौंग जलानी है और उस शत्रु का नाम उसके पेट पर लिखना है। पुतला आपको एक ही बार बनाना है, उसी पुतले पर काम करना है। ये नहीं कि डेली आपको अलग पुतला बनाना पड़े, ऐसा कुछ नहीं है। इस पर यह क्रिया करके और दोस्तों लगातार 21 दिन तक इसे करते रहना है। लगातार 21 दिन करने के बाद जब 22वां दिन आए तो इस पुतले के पेट में आपको चाकू से वार करना है। वार करते समय आपको ओम श्री काल भैरवाय नमः तेजी से मार देना है। मारने के बाद में दोस्तों उस पुतले को उठा करके आप किसी शमशान में जा करके दफन कर देना है, या आपके आसपास में कोई शमशान ना हो तो आप कहीं निर्जन स्थान जंगल में जा करके उसका दफन कर सकते हैं ज़मीन के अंदर। दोस्तों, ये इतना खतरनाक प्रयोग है कि इसके प्रभाव से आपका शत्रु बच नहीं सकेगा और वो हमेशा हमेशा के लिए इस धरती से अलविदा हो जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही खतरनाक प्रयोग है और आप इसका प्रयोग ज़रूर करें और अपने दुश्मनों का नाश करें। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।